हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki success में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में अभी हम लोग जीके के 20 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और इन्हें याद कर लीजिएगा, ठीक है। आप इस वीडियो का Free PDF file भी डाउनलोड कर सकते हैं जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या तो फिर आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके वहां से भी फ्री में आसानी से इसका PDF फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रगान जनगण मन सर्वप्रथम कब और कहां गाया गया था? तो हमारा जो राष्ट्रगान है जनगण मन, इसे सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1911 में। कहाँ पे? कोलकाता में। जनगण मन के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता रविंद्रनाथ टैगोर हैं। जनगण मन को भारतीय संविधान सभा द्वारा भारत के राष्ट्रगान के रूप में कब स्वीकार किया गया? तो इसे स्वीकार किया गया था 24 जनवरी 1950 को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आईसी चिपों का निर्माण किया जाता है। तो देखिए आईसी चिपों का निर्माण सेमीकंडक्टर अर्थात अर्धचालक पदार्थों से किया जाता है। जनरली आईसी चिप किससे बने होते हैं? तो ये बने होते हैं सिलिकॉन के, ठीक है। और सिलिकॉन क्या है? एक प्रकार का सेमीकंडक्टर है, अर्धचालक है। आईसी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड सर्किट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेहरू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो नेहरू ट्रॉफी जो है यह हॉकी खेल से संबंधित है। इस खेल से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण ट्रॉफियां हैं हॉकी से, जैसे Aga Khan cup, Rangaswamy cup, Dhyanchand trophy. तो ये सभी ट्रॉफियां हॉकी से संबंधित हैं। हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? मेजर ध्यानचंद को कहा जाता है। इनके जन्मदिन पर हर एक वर्ष 29 अगस्त को, 29 अगस्त को जो है राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। तो आप इसे भी याद रखिएगा कि राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? 29 अगस्त को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, glimpses of the world history पुस्तक के लेखक कौन है? तो glimpses of the world history यानी विश्व इतिहास की झलक पुस्तक के लेखक पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। एक बहुत ही फेमस बुक है डिस्कवरी ऑफ इंडिया अर्थात भारत की खोज, तो इस पुस्तक को भी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ही लिखा है, तो आप इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, गोबर गैस में मुख्यतः क्या होता है? तो गोबर गैस में मुख्यतः मीथेन गैस होता है। मीथेन गैस का रासायनिक सूत्र क्या है? तो मीथेन का रासायनिक सूत्र होता है सी एच फोर, ठीक है। मीथेन को मार्स गैस भी कहा जाता है, क्यों? क्योंकि यह गैस जो है जनरली मार्सी लैंड यानी दलदलीय क्षेत्र में पाया जाता है, इसलिए मीथेन गैस को मार्स गैस भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूटन के पहले नियम को कहते हैं। तो देखिए, न्यूटन के पहले नियम को गैलीलियो का नियम या जड़त्व का नियम भी कहते हैं। इस नियम के अनुसार यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो वह विराम अवस्था में रहेगी, या यदि वह एक समान चाल से सीधी रेखा में चल रही है तो वैसी ही चलती रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल लगाकर उसकी वर्तमान अवस्था में परिवर्तन न किया जाए। इसके कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे ठहरी हुई मोटर या रेलगाड़ी के अचानक चल पड़ने पर उसमें बैठे यात्री पीछे की ओर झुक जाते हैं, या चलते हुए मोटर कार के अचानक रुकने पर उसमें बैठे यात्री आगे की ओर झुक जाते हैं। बल की परिभाषा न्यूटन के किस नियम से मिलता है? तो बल की परिभाषा न्यूटन के गति के प्रथम नियम से मिलता है, ठीक है, तो आप इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई की स्थापना कब की गई? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, वर्ष 1935 में। देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हिल्टन यंग समिति की सिफारिश पर की गई थी। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो भारत सरकार द्वारा इसका राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में किया गया, ठीक है, उन्नीस सौ उनचास में। आरबीआई का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। और अभी प्रेजेंट टाइम पे आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास हैं। अगला प्रश्न है, फोटोग्राफी में मुख्य रंग कौन से होते हैं? तो वह होते हैं नीला, हरा और लाल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और देखिए, नीला, हरा और लाल को जो है प्राथमिक रंग कहा जाता है। अगला प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस प्रत्येक वर्ष 5 जून को मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस 2019 का की थीम क्या रखी गई थी? तो इस बार की थीम थी बीट एयर पॉल्यूशन, यानी वायु प्रदूषण को हराना, ठीक है, तो ये थीम रखी गई थी इस बार की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरब सागर में गिरने वाली नदी है। तो देखिए, नर्मदा, ताप्ती तथा माही, ये तीनों जो नदियां हैं ये तीनों अरब सागर में गिरती हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी ने अपने सत्याग्रह शस्त्र का सूत्रपात भारत में सबसे पहले कहाँ किया था? यानी भारत में गांधी जी ने पहला सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया था? तो वह किया था चंपारण में, बिहार में, ठीक है। कब किया था? 1917 में किया था, चंपारण आंदोलन के समय। और देखिए, अगर यही क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाए कि महात्मा गांधी ने पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया और ऑप्शन में चंपारण और दक्षिण अफ्रीका दोनों हो, तो इसका राइट आंसर होगा दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है। लेकिन अगर क्वेश्चन में भारत मेंशन हो कि भारत में गांधी जी ने पहला सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया, तब इसका आंसर होगा चंपारण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयोडोफार्म का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? तो आयोडोफार्म का प्रयोग पूर्तिरोधी यानी कि एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है। इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है आयोडोफार्म का? तो इसका रासायनिक सूत्र होता है C H सी एच आई थ्री, ठीक है, सी एच आई थ्री होता है। अगला प्रश्न है, पदार्थ की तरंगें किस प्रकार की होती है? तो पदार्थ की तरंगें दे ब्रोगली तरंगे प्रकार की होती हैं। अगला प्रश्न है, दौड़ के दौरान धावक का गुरुत्व केंद्र होता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, उसके पैरों के आगे। दौड़ते समय धावक के आगे की ओर झुके होने के कारण धावक का गुरुत्व केंद्र उसके पैरों के आगे होता है। अगला प्रश्न है, बीटी बीज किससे संबंधित है? तो बीटी बीज जो है यह कपास से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ramon magsaysay पुरस्कार 2019 किसे मिला है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, रवीश कुमार को। देखिए 2019 के ramon magsaysay पुरस्कार पुरस्कारों की घोषणा कर दी गई है। इस साल पांच लोगों को मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाएगा, जिनमें से एक भारतीय पत्रकार रवीश कुमार भी, इनका भी नाम शामिल है। ठीक है, रवीश कुमार एनडीटीवी इंडिया के वरिष्ठ कार्यकारी संपादक हैं। रवीश कुमार के अलावा म्यांमार के को सी विन तथा अंगखाना नीला पाइजित जो कि थाईलैंड के हैं, रेमुंडो पुजानते जो कि फिलीपींस के हैं, किम जोंग की दक्षिण कोरिया के हैं। ठीक है, तो इन्हें भी मैग्सेसे अवार्ड देने की घोषणा की गई है इन सभी को। ramon magsaysay पुरस्कार को एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। यह पुरस्कार एशिया के व्यक्तियों और संस्थाओं को उनके क्षेत्र में किए गए उल्लेखनीय कार्यों के लिए दिया जाता है। यह पुरस्कार जो है ramon magsaysay पुरस्कार यह फिलीपींस के भूतपूर्व राष्ट्रपति ramon magsaysay की याद में दिया जाता है। अगला प्रश्न है, फिल्म केसरी किस युद्ध पर आधारित है? तो फिल्म केसरी जो कि मार्च 2019 में रिलीज हुआ आ, हुआ था, यह जो है आ, केसरी फिल्म यह सारागाढ़ी का युद्ध पर आधारित है। सारागाढ़ी का युद्ध जो है कब लड़ा गया था? तो यह लड़ा गया था 12 सितंबर अठारह में, ठीक है, 12 सितंबर अठारह में सारागढ़ी का युद्ध लड़ा गया था। केसरी फिल्म में इसके मुख्य अभिनेता कौन है? तो अक्षय कुमार हैं और मुख्य अभिनेत्री हैं परिणीति चोपड़ा। आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि केसरी फिल्म के डायरेक्टर कौन है? तो वह है अनुराग सिंह। ठीक है, अगला प्रश्न है, चंद्रमा की सतह पर कौन सा तत्व पाया जाता है? तो चंद्रमा की सतह पर टाइटेनियम पाया जाता है। अगला प्रश्न है, वार्सा जो कि वार्सा जो है यह पोलैंड की राजधानी है, किस नदी के किनारे बसा है? तो वार्सा जो है यह विस्चुला नदी के किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, रेडियोधर्मिता की खोज किसने की थी? तो रेडियोधर्मिता की खोज प्रसिद्ध वैज्ञानिक हेनरी बेक्यूरल ने की थी। ठीक है, अंत में आपके लिए क्वेश्चन है, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2019 में भारत का स्थान है। तो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2019 में भारत का स्थान कौन सा है? तो इसका सही जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे Like तथा Share जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.